CEN News, देश प्रदेश की ताज़तरीन खबों के लिए CEN News को सब्सक्राइब करें और रहें पलपल की खबर से हर पल बाखबर कोटा में भी छात्र संग चुनाओ परिणाम खोशित हो गया है, कोटा में AVP ने NSUV का सुप्रा साफ कर दिया है कोटा में 10 कॉलेजों में से NSUV केवल एक ही सीट पर जीत दर्च कर पाई है जबकि AVP ने 5 सीटों पर जीत दर्च किये वहीं, एक सीट पर सैयुक्त मोचा के उमीदवार ने और 3 सीट पर निर्दलिय उमीदवारों ने जीत दर्च की है चुनाओ परिणामों को जानने के लिए कैंडिडेट और उनके समर्थकों का कॉलेज केंपस के बाहर जमावणा लगा रहा पुलिस ने जश्ट मनाने रैली निकालने आधी पर सक्ती से रोक लगा रखी थी इसके बावजूद भी कई उत्साही समर्थकों ने जम कर नाच गाना किया और खुशी मनाई एक उत्साही छात्र ने तो मोटरसाइकल को ही हाथों में लेकर उपर उठा लिया चुनाओ परिणाम में हालात समाने बनाये रखने के लिए कोटा पुलिस ने खासा बंदोबस्त कर रखा था फुर्दंगी छात्रों को पुलिस ने सक्ती से खदेर दिया जहाँ तक विजवी उम्मीद्वारों के नाम की बात करें तो Là College से निर्धलिय दुरलप चौहान ज्ड़ीबी Science से AVP की रचना जांगिट जीती ज्ड़ीबी Commerce से AVP की प्राची शर्मा जीती ज्ड़ीबी Art से AVP की प्रेंडना जैसवाल जीती राजकिय नर्सिंग कॉलेच से निर्दली राहूल सिंग चोहान जीते राजकिय संस्कृत कॉलेच से एन एस यू आई के शुभम शर्मा जीते मेडिकल कॉलेच से निर्दली सुशील कुड़ी जीते गर्नमेंट हाट से एवीपी के रोहित कुमार जीते गौर्नमेंट साइन्स से विने राज सिंग सैयुक्त मोचा और कॉमर्स कॉलेज से एवीपी के पुलकित गहलोद जीते इनमें जेडीपी गर्ड्स आर्ट से एवीपी की प्रेणना जैसवाल ने रिकॉर्ड ग्यारा सो से अधिक मतों से जीत हासिल की तो वहीं लौ कॉलेज में मुकाबला काफिर रोचक रहा है यहां दो नर्दलिय उम्मी दुबारो दुरलब चोहान और हरियो मीरा को बराबत 56 वोट मिले इनके बीच मुकाबला टाय होने के बाद लौट्री के जरिये फैसला किया गया है दुरलब चोहान विजाई घोशित किये कि हमारी मेहना तो हमारा काम हो रहा है और कुछ भी नहीं है यह हमारी मेहना के लिए है जो सफर नहीं है जो रभ लाई कि हम सर्फ अध्रक्ष नहीं हमारा पूरा पैनल जीता है